Hello everyone, this is me Kundan Rajput and again I welcome you all to this channel. तो देखो, DU admission से रिलेटेड या DU से रिलेटेड रिलेटेड कोई भी अपडेट अगर सबसे पहले चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके, तो अब चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का वीडियो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसा क्यों? तो देखो, आपको जिस भी कोर्स से रिलेटेड, आपको DU में जो भी कोर्स चाहिए हो और उस कोर्स से रिलेटेड आपको जो भी confusion है वो सारे confusion इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। ठीक है, मैं इसकी गारंटी ले रहा हूँ कि इस वीडियो के लास्ट तक आपको कोई confusion नहीं रहेगा, कोई confusion नहीं रहेगा, आपको किसी यूट्यूबर से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना। ठीक है, तो देखो, जो भी confusion आपके किसी भी कोर्स से रिलेटेड, वो सारे confusion इस वीडियो में दूर होंगे। मैं DU के सारे कोर्सेज़ के बारे में बोल रहा हूँ, जो भी कोर्स DU ऑफर करता है उन सभी के बारे में बोल रहा हूँ। आपके सारे confusion दूर हो जाएंगे जिस जिस कोर्स से रिलेटेड आपका जो भी confusion है। तो ऐसा कैसे? तो देखिए, इस वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को एक लिंक दूंगा, उस लिंक के थ्रू आपको एक PDF डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, जैसे ही आप लोग उस PDF को ओपन करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आएगा। तो जैसे ही आप लोग ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से ये खुलेगा। ठीक है, अब देखो, DU जितने भी कोर्सेज ऑफर करता है वो इस PDF में मेंशन है। जितने भी कोर्सेज, टोटल कोर्सेज, टोटल नौ पेज का ये PDF है और जितने कोर्सेज DU ऑफर करता है वो सभी इसमें मेंशन है। और सभी कोर्सेज़ के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है, ये स्पेसिफिकली बताया गया है। इसमें विशेष रूप से अलग अलग करके बताया गया है कि इस कोर्स के लिए ये एलिजिबिलिटी है, ये क्राइटेरिया है, जैसा कि आप लोग खुद देख रहे हैं, ये विशेष रूप से अलग अलग करके बताया गया है। ठीक है, तो अब देखिए, आपको जो भी कोर्स लेना है, जिसको भी जो भी कोर्स चाहिए, जैसे किसी को इंग्लिश ऑनर्स चाहिए तो वो इस PDF में आना और खोल के देख लेना कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ठीक है, जैसे किसी को हिंदी चाहिए वो देख सकता है, किसी को कोई भी लैंग्वेज चाहिए, अरबिक, बंगाली, पर्शियन, संस्कृत, उर्दू, जो भी चाहिए वो देख सकता है। यहाँ पे बीकॉम के लिए भी आ सकते हैं आप लोग। जितने कोर्सेज डी ऑफर करता है वो सभी इसमें आप लोग को मिल जाएगा। जिनको बीए प्रोग्राम नहीं पता वो देखो यहाँ पे बीए प्रोग्राम के लिए भी दिया गया है। अगर नहीं पता तो मैंने इसके लिए सेपरेट वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके देख लेना। ठीक है, वोकेशनल कोर्सेज भी है इसमें। ठीक है, जितने भी वोकेशनल कोर्स है ये सभी यहाँ पे मेंशन है, सबके लिए अलग अलग करके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है, आप लोग आके यहाँ पे देख सकते हैं। बीकॉम ऑनर्स वालों के लिए है यहाँ पे, फिर उसके बाद देखो बीकॉम के लिए है, क्या एलिजिबिलिटी क्या क्राइटेरिया है। बहुत लोग मुझसे सवाल पूछ रहे थे बीकॉम को लेकर के, आप लोग के सवाल के जवाब यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, इकोनॉमिक्स के लिए आ सकते हैं जो कोर्सेज। अब देखो, खासकर एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं, बीएससी वालों को confusion रहता है कि उनका टॉप फोर जुड़ता है या टॉप थ्री जुड़ता है। ठीक है, तो देखो, बीएससी अगर कंप्यूटर साइंस से करना चाहते हो या मैथमेटिक्स से करना चाहते हो या मैथमेटिकल साइंस से करना चाहते हो तो आप लोग का टॉप फोर वाला क्राइटेरिया चलेगा। ओके, अगर इसके अलावा आप लोग पॉलीमर साइंस से, फिजिक्स से करना चाहते हो, पॉलीमर साइंस या फिजिक्स से, ये सभी चीज़ें आप लोग यहाँ पे देख रहे होगे, इन सभी चीज़ों से करोगे तो टॉप थ्री चलेगा, ठीक है। ये अब मैं वीडियो में अब आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग को टॉप थ्री टॉप फोर काउंट करना है। और आप लोग को एक और प्रॉब्लम, जैसे आप लोग PDF पढ़ोगे तो आप लोग को एक और प्रॉब्लम सामने आएगा, आप लोग को ये पता नहीं है कि इलेक्टिव सब्जेक्ट कौन से होते हैं और नॉन इलेक्टिव सब्जेक्ट कौन से होते हैं या एकेडमिक सब्जेक्ट। जैसे कि आप लोग देखिए इंग्लिश ऑनर्स में यहाँ पे सीधे बोला गया है, सेकंड वाला लाइन पढ़ना, merit shall be determined on the basis of one language and three best academic elective subject. ये इलेक्टिव सब्जेक्ट क्या है आप लोग को तो पता नहीं है ना, तो अब इस वीडियो में यही बताऊंगा। और सारे कोर्सेज में इसी तरीके से बोला गया है, आप लोग पढ़ोगे तो आप लोग को पता चल जाएगा। तो देखो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि क्या होते हैं इलेक्टिव सब्जेक्ट और क्या होते हैं नॉन इलेक्टिव सब्जेक्ट, ठीक है। टॉप फोर काउंट करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, अगर आप लोग इसे नहीं जानोगे तो आप लोग डेफिनेटली टॉप फोर गलत काउंट करोगे। तो ध्यान से सुनना अब इस वीडियो को। देखो ये है लैंग्वेज सब्जेक्ट, ये मैंने Du के ऑफिशियल साइट से ये कट लिया है, ओके। तो यहाँ पे ये जितने भी लैंग्वेज आप लोग एक लैंग्वेज ऐड करवाते हो ना, एक लैंग्वेज ऐड होता है तो वो इसी के अकॉर्डिंग होता है। आप लोग अपने अकॉर्डिंग कोई भी लैंग्वेज ऐड नहीं कर सकते हो। इसमें जो लैंग्वेज मेंशन है इसमें यही आप लोग ऐड कर सकते हो। ये जितने लैंग्वेज इसमें मेंशन दिए गए हैं यही आप लोग इसी के अकॉर्डिंग आप लोग ऐड करवाओगे। अगर किसी का इसके अकॉर्डिंग मीन्स कोई किसी ने कोई लैंग्वेज पढ़ा है, ठीक है, और वो इसमें नहीं है तो वो अलग प्रोसीजर होता है उसका, आप लोग ऐड नहीं करवा सकते, उसका एक अलग प्रोसीजर चलता है। अगर ऐसा किसी का केस हो जाता है तो वो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मैं बता दूंगा कि आप लोग को आगे क्या करना है, ठीक है। तो जो आप लोग एक लैंग्वेज ऐड करोगे वो यहीं से करोगे, इसी के अकॉर्डिंग जो जो लैंग्वेज इसमें मेंशन है, ठीक है। अब देखो आगे, ये है इलेक्टिव सब्जेक्ट का लिस्ट, ठीक है। ये इलेक्टिव सब्जेक्ट का लिस्ट है जो लिस्ट भी है, इसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को सब्जेक्ट चूज़ करना है। जो आप लोगों को PDF में बोला था ना कि three elective subject, two elective subject, वो इसी के अकॉर्डिंग आप लोग चूज़ करोगे, इससे बाहर नहीं जाओगे, ठीक है। जो anthropology, information practices, home science, ये सभी आपके इलेक्टिव सब्जेक्ट के अंदर आता है। बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये सभी आप लोग के किसके अंदर आता है, इलेक्टिव सब्जेक्ट के अंदर आता है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप लोगों के लिए बहुत हेल्प होगा। इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो और इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो ये रहा इलेक्टिव सब्जेक्ट के बारे में, और वो जो पहले मैंने बताया वो लैंग्वेज के बारे में था। एक लैंग्वेज ऐड होता है और तीन इलेक्टिव सब्जेक्ट ऐड होते हैं। अब देखो, अब जो मैं बोलूँगा वो ध्यान से सुनना। ये तो हो गया कि इलेक्टिव सब्जेक्ट और लैंग्वेज। अब नॉन इलेक्टिव सब्जेक्ट्स क्या होते हैं, तो देखो जो भी सब्जेक्ट इसमें मेंशन नहीं है, इसमें मेंशन नहीं है, जो भी सब्जेक्ट इसमें मेंशन नहीं है या लैंग्वेज में नहीं दिया गया है, वो नॉन इलेक्टिव मतलब नॉन लिस्टेड के कैटेगरी में आता है, वो नॉन लिस्टेड माना जाता है उसे, ठीक है, उसे नॉन लिस्टेड की कैटेगरी में लाया जाता है।
बेसिकली वो वो लैंग्वेज होते हैं, ये जो नॉन इलेक्टिव जो सब्जेक्ट है ये वो लैंग्वेज होते हैं जो आप लोग ट्वेल्थ में मार्क्स स्कोर करने के लिए लेते हैं। जो साइड में कोई एक सब्जेक्ट आप लोग लेते हो ना जिसमें मार्क्स स्कोर करने के लिए, एक आसान सा सब्जेक्ट ले लेते हो जिसमें मार्क्स हाई आता है आप लोगों का, बेसिकली वही आता है नॉन लिस्टेड की कैटेगरी में। ठीक है, ध्यान से सुनना इस बात को। जैसे कुछ एग्जाम्पल दूँ मैं तो बहुत सारे स्टूडेंट मार्क्स स्कोर करने के लिए मधुबनी पेंटिंग लेते हैं, म्यूज़िक लेते हैं, ये सभी चीज़ें लेते हैं, फिज़िकल एजुकेशन लेते हैं, तो ये सभी आप लोगों के नॉन लिस्टेड की कैटेगरी में आ जाता है। ठीक है, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट होंगे, मुझे उतना नहीं पता क्लियर, लेकिन इतना है। और ये ध्यान रखना कि जो इस सब्जेक्ट के अंदर मीन्स इस इलेक्टिव सब्जेक्ट के अंदर नहीं है, मीन्स इसके अंदर मेंशन नहीं है जो भी सब्जेक्ट या इस वाले के अंदर मेंशन नहीं है, वो नॉन लिस्टेड की कैटेगरी में आएगा। इतना बस आप लोग ध्यान रखना। ओके, तो I hope आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि इलेक्टिव सब्जेक्ट क्या होते हैं और नॉन इलेक्टिव सब्जेक्ट क्या होते हैं। देखो, नॉन इलेक्टिव को ही नॉन लिस्टेड बोलते हैं, इसमें कोई confusion नहीं होना चाहिए आप लोगों को। ठीक है, और इलेक्टिव सब्जेक्ट और एकेडमिक सब्जेक्ट एक ही चीज़ है। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब उस PDF में कुछ कुछ चीज़ें मेंशन नहीं है जो आप लोगों को जानना चाहिए ऑनर्स में एडमिशन लेने से पहले। मैक्सिमम टू लैंग्वेज ऐड होते हैं, लेकिन सब ऐड नहीं करवा सकते दो लैंग्वेज, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि एक ही लैंग्वेज ऐड होता है। लेकिन ये स्पेशल केस है, जो सोशल साइंस जो लेते हैं ग्रेजुएशन, जिनको सोशल साइंस से करना होता है वो दो लैंग्वेज ऐड करवा सकते हैं। अगर उन्होंने दो लैंग्वेज पढ़ा है तो, और दोनों में अच्छा मार्क्स है तो आप लोग जाहिर सी बात ऐड करवा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आप लोग को ये जानना ज़रूरी है कि जिस सब्जेक्ट में आप लोग मीन्स जिससे ऑनर्स करना चाहते हो, एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आप पॉलिटिकल साइंस से ऑनर्स करना चाहते हो, ठीक है, और आपने पॉलिटिकल साइंस ऐड नहीं करवाया है तो ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा। अगर हिस्ट्री से ऑनर्स करना चाहते हो और हिस्ट्री ऐड नहीं करवाया है तो ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा। बेसिकली ये उनके साथ होता है जो स्ट्रीम चेंज करते हैं। जैसे साइंस वाले स्टूडेंट आर्ट्स में आते हैं तो उन लोगों के पास हिस्ट्री, सिविक्स, पॉलिटिकल साइंस थोड़ी होता है, तो उन लोगों का मार्क्स डिडक्शन होता है ढाई परसेंट का। ठीक है, अब देखो ये सी वाला जो पॉइंट है इसे आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये समझना आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Any two other academic elective subject, अगर आप लोग दो इलेक्टिव सब्जेक्ट ऐड करवाते हैं, ठीक है, लिस्ट ए या लिस्ट बी से जो मैंने अभी आप लोग को दिया, आप लोग दो इलेक्टिव सब्जेक्ट ऐड करवाते हैं, ठीक है, और उसके साथ साथ अगर आप लोग चाहते हैं कोई नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड हो, कोई नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड हो टॉप फोर में ऐड हो, तो वो जो नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट अगर ऑनर्स ले रहे हो आप लोग और नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड करवाना चाहते हो टॉप फोर में, तो ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्शन होगा आप लोगों के लिए। ऑनर्स वालों के लिए ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्शन होगा, क्योंकि ऑनर्स के लिए नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड नहीं होते हैं।
ठीक है। अगर ऐड करवाना चाहोगे हो जाएगा, लेकिन ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्शन किया जाएगा। ओके, लेकिन बीए प्रोग्राम वाले अगर चाहें तो वो एक नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड करवा सकते हैं फ्री में, उनका कोई डिडक्शन नहीं होता है। लेकिन अगर वहीं पे वो लोग कोई दूसरा और मीन्स एक के अधिक, एक से अधिक अगर नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड करवाना चाहेंगे बीए प्रोग्राम वाले, तो उनका भी जो पर सब्जेक्ट के हिसाब से ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्शन होगा। ओके, तो आई होप आप लोग को ये क्लियर हो गया होगा। मैं कुछ एग्जाम्पल के थ्रू आप लोग को ये क्लियर करता हूँ ज़्यादा। ओके, अब देखो यहाँ पे एक मैं एग्जाम्पल के तौर पे आप लोगों को समझा रहा हूँ कि एक स्टूडेंट है जिसने इंग्लिश है, उसके पास इंग्लिश है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और मैथ है, और उसके साथ साथ एक उसके पास साइड में एक और सब्जेक्ट है जो है कि physical education, non listed subject है। ठीक है, अब मान लो उसको टॉप फोर ऐड करवाना और उसको पॉलिटिकल साइंस चाहिए, ठीक है, तो वो कैसे लेगा? तो देखो अगर अगर वो उसको टॉप फोर ऐड करवाना पड़ेगा पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के लिए, उसको सबसे पहले तो टॉप फोर ऐड करवाना पड़ेगा। यहाँ पे पाँच सब्जेक्ट है तो एक कोई सब्जेक्ट को वो छोड़ेगा, ठीक है, तो डेफिनेटली एक लैंग्वेज तो ऐड होगा जो कि उसका इंग्लिश तो ऐड होना ही होना है, ठीक है। उसके बाद बचते हैं चार सब्जेक्ट, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और फिजिकल एजुकेशन। तो अब तीन इलेक्टिव सब्जेक्ट ऐड करवाना होता है, तो बेसिकली इस स्टूडेंट का ऐड क्या होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ ऐड होगा, ये और ये और ये, ठीक है। Physical education non listed subject है तो इसका ऐड नहीं होगा। लेकिन अगर ये स्टूडेंट का मान लो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में किसी एक में मान लेते हैं इसको फिजिक्स में कम मार्क्स आ गया है, फिजिकल एजुकेशन से कम मार्क्स इसको फिजिक्स में आ गया है, मान लो इसको फिजिक्स में है फिफ्टी सिक्स और फिजिकल एजुकेशन में मान लो इसको नाइन्टी टू है। अब ये चाहता है कि मेरा फिजिक्स वाला पोर्शन ऐड ना हो करके फिजिकल एजुकेशन ऐड होना चाहिए जो कि नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट है, तो ऐड तो हो जाएगा, इसका ऐड तो हो जाएगा, ये चाहे तो फिजिकल एजुकेशन ऐड करवा लेगा, फिजिक्स हटा देगा, लेकिन यहाँ पे इसको 2.5 परसेंट का मार्क्स डिडक्ट कर दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि एक नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट ऐड करवा रहा है ऑनर्स लेने के लिए। आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। जो भी इसका टॉप टॉप फोर का परसेंटेज बनेगा, फिजिक्स हटा के जो टॉप फोर का परसेंटेज इसका बनेगा उसमें से 2.5 परसेंट मार्क्स डिडक्ट कर लिए जाएंगे, क्योंकि इसने ऑनर्स लेने के लिए एक नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट को ऐड किया है। ओके, ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब देखो ये स्टूडेंट एक स्ट्रीम भी चेंज कर रहा है, ये पीसीएम का साइंस स्ट्रीम का लड़का है और ये जा रहा है आर्ट स्ट्रीम में, पॉलिटिकल साइंस ले रहा है, तो यहाँ पे इसका ढाई परसेंट मार्क्स और डिडक्ट हो जाएगा, और डिडक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रीम चेंज कर रहा है, तो ढाई परसेंट का मार्क्स और डिडक्ट हो जाएगा, जितना भी बनेगा उसके साथ साथ और ढाई परसेंट का मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा। तो आई होप आप लोग को अच्छे तरीके से अब समझ में आ गया होगा। आगे मैं अभी और आप लोगों को एग्जाम्पल दूंगा जिससे आप लोगों को ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल्स हैं जो बहुत बार जो मुझसे क्वेश्चन पूछे गए उसके जवाब मैं दे रहा हूँ। देखो इकोनॉमिक्स के लिए वैसे आपको PDF में इसके जवाब मिल जाएंगे, आप चाहे तो इस आगे थोड़ा और स्किप कर सकते हैं एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो देखिए बताता हूँ, इकोनॉमिक्स के लिए मैथमेटिक्स नेसेसरी है। बीकॉम ऑनर्स अगर लेना है आपको तो आपके पास मैथमेटिक्स होना चाहिए, अगर मैथमेटिक्स नहीं है तो बिजनेस मैथमेटिक्स होगा तो इससे भी काम चल जाएगा, मतलब दोनों में से कोई एक होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपको बीकॉम ऑनर्स नहीं मिलेगा, आपको सिंपल बीकॉम करना पड़ेगा।
ओके, फिर उसके बाद देखो, अगर किसी को लैंग्वेज लेना है और उसने उसी लैंग्वेज से पढ़ाई भी किया है इलेक्टिव के तौर पे, मतलब एग्जांपल दूँ, किसी ने इंग्लिश इलेक्टिव पढ़ा था ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन के लिए वो इंग्लिश ऑनर्स लेना चाहता है, तो उसने ट्वेल्थ में इंग्लिश इलेक्टिव पढ़ा था, इलेक्टिव सब्जेक्ट पढ़ा था, इसी के लिए उसको दो परसेंट का फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। और ये पॉइंट तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया, तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखना, अगर किसी स्टूडेंट को करना है क्या फिज़िकल एजुकेशन म्यूज़िक, मतलब कि उसको फिज़िकल एजुकेशन म्यूज़िक से या होम साइंस से ऑनर्स करना है, तो उसके लिए जो नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट होते हैं ना, फिजिकल एजुकेशन जो नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट है, म्यूज़िक जो नॉन लिस्टेड सब्जेक्ट है, ये सभी सब्जेक्ट उसके लिए इलेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे बिहेव करेंगे, ठीक है। इलेक्टिव सब्जेक्ट के तौर पे ट्रीट किया जाएगा ये सभी सब्जेक्ट उसके लिए, क्योंकि वो ऑनर्स किस में कर रहा है, होम साइंस में, म्यूज़िक में और फिजिकल एजुकेशन में। ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये लास्ट पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर देखिए मान लीजिए आप कोई ऐसा लैंग्वेज कोर्स करना चाहते हैं जो आपने ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा है, जैसे मान लीजिए आप स्पेनिश, फ्रेंच, इटालियन ये सब करना चाहते हैं, ठीक है, इससे एक कोर्स करना चाहते हैं, तो आपने ट्वेल्थ में अगर नहीं पढ़ा है तो आपका फाइव परसेंट मार्क्स डिडक्ट कर लिया जाएगा। उसके बाद आप लोग को दिया जाएगा इटालियन। अगर कट ऑफ में मैच करने के बाद, कट ऑफ में अगर मैच कर जाता है ढाई परसेंट डिडक्ट करने के बाद भी, तो आप लोग को ये कोर्स दे दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे except honours in English Hindi, क्योंकि देखो यहाँ पे ये इसलिए बोला गया है कि इंग्लिश से ऑनर्स करने के लिए और हिंदी से ऑनर्स करने के लिए ये नेसेसरी है, मस्ट है, आप लोगों को हिंदी या इंग्लिश पढ़ा हुआ होना चाहिए। अगर इंग्लिश लेना है तो इंग्लिश ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ होना चाहिए, हिंदी लेना है तो हिंदी पढ़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा और बाकी कोर्स के लिए बोला जा रहा है कि अगर नहीं पढ़ा है तो फाइव परसेंट डिडक्ट करके दे दिया जाएगा वो कोर्स आप लोगों को। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। आ, ये आप लोगों को ज़्यादा क्लियर करेगा, आप लोग स्क्रीनशॉट लेके आप लोग अच्छे से इसे देख लीजिएगा। ये भी कुछ एग्जाम्पल है। और अब मैं बताने वाला हूँ जो बीएससी ऑनर्स करना चाहता है पॉलीमर साइंस से, जो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताया, और माइक्रोबायोलॉजी जो भी हो, केमिस्ट्री फिजिक्स है, तो उन लोगों के लिए टॉप फोर का क्राइटेरिया नहीं चलता, उन लोगों के लिए टॉप थ्री का क्राइटेरिया चलता है। तो बता दूँ कैसे वो लोग अपना टॉप थ्री का काउंट करेंगे, तो यहाँ पर लोग आप लोग देखिएगा। अब एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे लिया केमिस्ट्री। कोई स्टूडेंट है जो केमिस्ट्री से ऑनर्स करना चाहता है और उसने उसे टॉप थ्री ऐड करना है, ठीक है, बेस्ट ऑफ थ्री सब्जेक्ट उसे ऐड करना है, तो बेस्ट ऑफ थ्री में वो कोई भी सब्जेक्ट ऐड नहीं कर सकता है। अगर मान लो वो केमिस्ट्री से ऑनर्स करना चाहता है और उसने ट्वेल्थ किया है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, तो वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ही ऐड करेगा और कोई सब्जेक्ट ऐड नहीं करेगा, ठीक है। अगर उसने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से किया है तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ही ऐड करेगा और कोई ऐड नहीं कर सकता है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखो इसके साथ एक और टर्म एंड कंडीशन है कि उस स्टूडेंट का लैंग्वेज में जो भी लैंग्वेज इंग्लिश हिंदी पढ़ा हो उसमें 55% से एबव होना चाहिए। जो आप लोग PDF पढ़िएगा तो आप लोग को समझ में आ जाएगा।
देखो, एक बीए प्रोग्राम वालों के लिए इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ मैं, उन लोगों का कोई स्ट्रीम चेंज करने पे कोई डिडक्शन नहीं होता है। बीए प्रोग्राम में स्ट्रीम चेंज करने पे कोई डिडक्शन नहीं होता है। वो लोग चाहे तो दो लैंग्वेज भी ऐड करवा सकते हैं। यहाँ पे एक लैंग्वेज लिखा हुआ है, लेकिन मैंने पिछले साल देखा है दो लैंग्वेज ऐड हो रहे थे, तो आप लोग दो लैंग्वेज भी ऐड करवा सकते हैं, ठीक है। और ये लोग एक सब्जेक्ट मीन्स एक नॉन लिस्टेड टॉप फोर में ऐड करवा सकते हैं, ठीक है, कोई डिडक्शन नहीं होगा। लेकिन अगर एक से अधिक करवाएंगे तो टू पॉइंट फाइव परसेंट का इन लोगों का डिडक्शन होगा। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।